दोस्तों, एक क्वेश्चन मेरे पास बहुत सी कॉमनली लोग पूछते हैं कि क्या एक बार सेक्स करने से ही hiv हो जाता है? तो आज की वीडियो में यही बात करने वाला है, यही हमारा टॉपिक होने वाला है, तो पूरा वीडियो इसी पे बेस्ड है, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मनीष शर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Ayurveda Kingdom. दोस्तों इसमें कई चीजें हैं, मतलब कई टर्म एंड कंडीशंस हैं, ये, ये मान लीजिए, तो एक एक करके सब पे बात करेंगे। देखिए क्या होता है, hiv एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, जैसा कि आप सब जानते हैं, ठीक है। अभी क्या होता है ना, बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि यार वो अननोन पर्सन के साथ सेक्स करके आ जाते हैं या फिर Call Girl के साथ सेक्स करके आ जाते हैं, ठीक है। उनको पता ही नहीं होता है कि यार सामने वाले को hiv था या नहीं था। फिर वो मेरे को कॉल करके बोलते हैं सर उसको hiv पता नहीं मुझे था या नहीं था, ठीक है, और मैंने कॉन्डम के साथ या विदाउट कॉन्डम सेक्स किया है, तो क्या मुझे hiv होने का खतरा है? तो भाई जब तक तुम्हें ही कंफर्म नहीं है कि सामने वालों को hiv है कि नहीं है, ठीक है, तो तब तक मैं कैसे बता सकता हूँ कि भाई आपको होगा या नहीं होगा। तो पहले इस चीज के लिए तो भाई साहब आप जांच करवाओ तभी पता लगेगा, ऐसे कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। फिर दूसरी सिचुएशन ये आती है कि आपने सेक्स किया, आपको तुरंत पता लगा यार इसको तो hiv है, या सामने वाले ने बोल दिया, किसी भी तरीके से आपको पता लग गया कि यार उसको hiv है, ठीक है। अब आपको मन में घबराहट बढ़ेगी, ठीक है। ऐसे में कुछ सिचुएशंस हैं, कंडीशंस हैं। अभी पहली कंडीशन है कि अगर आपने कॉन्डम के साथ सेक्स किया है तो भाई साहब घबराने की जरूरत नहीं है, आपको टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल भी नहीं होगा आपको, क्योंकि आपने सेफ्टी का यूज किया है, ठीक है। बाकी ट्रीटमेंट भी, विंडो पीरियड का ट्रीटमेंट भी चलता है। अगर ट्रीटमेंट से रिलेटेड कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप कॉल कर सकते हैं, नंबर मैं स्क्रीन पे चल रहा है, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, ठीक है। फिर दूसरी सिचुएशन आती है कि आपने कॉन्डम का यूज नहीं किया, आपको पता लगता है कि सामने वाले को hiv था। अब आपकी दिल की धड़कन बढ़ जाएगी भाई साहब खतरनाक तरीके से, क्योंकि ये सब आप जानते हो कि hiv एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है और ये वेजाइनल फ्लूइड के थ्रू भी फैल सकता है, यानी सेक्सुअल सेक्स के अंदर जब आप वेजाइना का जो फ्लूइड होता है उससे भी ये फैलता है। तो ऐसे में आपके लिए सबसे बड़ी चीज ये है कि आपकी किस्मत कितनी अच्छी है, ठीक है, क्योंकि आप एक बार सेक्स करने से भी hiv हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, पूरे पूरे चांसेस है होने की, ठीक है। पर कुछ सिचुएशंस होती हैं कि आपने कुछ सिचुएशन में, जैसे कि कि आपने जब सेक्स किया हो तो ज़्यादा फोर्सफुली सेक्स ना किया हो, ठीक है, या फिर बहुत जल्दी आपका इजैकुलेशन हो गया और आपने गए, आपने पेनिस को साफ किया अच्छे से, ठीक है, और पूरी तरह से स्वस्थ किया, पानी से या फिर डिटॉल से या फिर किसी भी सैनिटाइजर से या फिर कैसे भी हाइजेनिक रूप से उसको साफ किया है, तो खतरा कुछ हद तक, कुछ हद तक कम हो जाता है। ये नहीं कहूंगा कि बिल्कुल नहीं है, कुछ हद तक कम हो जाता है, पर चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। बाकी किस्मत आपकी बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया किस्मत है, तो भाई साहब hiv तो होना ही होना है, क्योंकि एक जैसा कि मैंने बताया सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, तो ये होगा।
पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा सा कामली इसको टैकल कीजिए। अगर ऐसा हो गया है आपके साथ तो आप कॉल कीजिए, हेल्पलाइन नंबर मैं आपको दे रहा हूँ, स्क्रीन पे चल रहा है, कॉल कीजिए, इस बारे में बात कीजिए, क्योंकि विंडो पीरियड का भी ट्रीटमेंट चलता है यहाँ पे। जैसे कि बॉडी में वायरस गया तो इस सिचुएशन में वहाँ पे आपको ट्रीटमेंट दे के आपके वायरस को उसी टाइम उसी जगह पे आप रोकने की संभावना पूरी पूरी रहती है, ठीक है। तो ऐसे में आप ज़्यादा देर ना करें, कॉल कीजिए, स्क्रीन पे आपको हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा। बाकी मैं तो यही कहूँगा कि जब भी आप करो, पहली बात तो ऐसे काम करते ही क्यों है यार, मैं फालतू की बातें कर रहा हूँ। पहली बात तो ऐसे काम करते ही क्यों, अगर गलती से हो गया है तो भाई सेफ्टी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसका यूज़ करो। बनाई इसलिए दस बीस रुपए का आता है, ज़्यादा महंगा नहीं आता है। अगर आप इतना खर्चा कर सकते हो, दस बीस रुपए का खर्चा भी कर सकते हो, इतना तो अफोर्ड कर ही सकते हो। तो आज का वीडियो बेसिकली इसी के ऊपर था कि फर्स्ट टाइम सेक्स करने से ही hiv हो सकता है या नहीं हो सकता। जहाँ तक मुझे लगता है मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ इसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।